प्यारे दोस्तों नमस्कार। आज मैं बंगाल शैली और बात किया जाए बंगाल शैली के साथ साथ मुख्य रूप से चर्चा करूंगा आपके आधुनिक मतलब बंगाल शैली और आधुनिक तथा समकालीन कलाकार के बारे में। इसमें प्यारे दोस्तों 500 क्वेश्चन का टेस्ट सीरीज है, आप लोगों को जुड़ना है तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर लीजिए। टोटल 500 क्वेश्चन की टेस्ट सीरीज चित्रकला मतलब पेंटिंग से रिलेटेड आपकी कराई जाएगी। तो इसमें जो पहला क्वेश्चन है आप लोग देख पा रहे होंगे कि पहला क्वेश्चन हमारा जो है वो है women on rickshaw. Women on rickshaw कृति किसकी है? तो यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है, आप लोग चाहें तो पेन और कॉपी लेकर के बैठिए और देखिए कि आपके कितने क्वेश्चन सही होते हैं, और हो सके तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखा करो कि कितने क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन आपके सही हुए। पहला क्वेश्चन है Arpita Singh, B K K Hebbar, C Tyeb Mehta या एम एफ हुसैन। तो पहले क्वेश्चन का जो ऑप्शन सही होता है वो सी होता है, मतलब तैयब मेहता। तैयब मेहता के द्वारा इस पेंटिंग का निर्माण किया गया था, बनाया गया था, women on rickshaw. Question number two है बारवाड़ महिला। आप लोग देख रहे होंगे स्क्रीन पर बारवाड़ महिला चित्र किसका है। ऑप्शन पढ़ते हैं A N S Bendre, B Shanti Dave, D C Nandlal Bose, G जो है डी ज्योति भट्ट। तो प्यारे दोस्तों ये जो है बाड़वार महिला नामक चित्र के चित्रकार जो हैं ये ऑप्शन सी होता है N S Bendre. N S Bendre का पूरा नाम होता है नारायण श्रीधर बेंद्रे, ये भी आप लोग जानते होंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर तीन, पीबी जानकीराम। जो पीबी जानकीराम हैं वो किस रूप में प्रसिद्ध हैं? चित्रकार, मूर्तिकार या छापाकार या इतिहासकार? तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही होता है। पीबी जानकीराम जो हैं मूर्तिकार के रूप में प्रसिद्ध हैं, ये आप लोग बिल्कुल सही टिक कर लेना। इसके साथ साथ आगे बढ़ते हुए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चार की तरफ। एक मूर्तिकार जो कवि भी था, मतलब उस मूर्तिकार का नाम बताना है आपको जो एक कवि के रूप में भी जिसका नाम लिया जाता है, पीबी जानकीराम या डीपी राय चौधरी या अमरनाथ सहगल या रामकिंकर बैज। तो इसका ऑप्शन नंबर आपका सी सही होता है, मतलब अमरनाथ सिंह, जो अमरनाथ सहगल थे, सहगल, ये जो है एक कवि के रूप में भी जाने जाते हैं। ये क्वेश्चन आपका यहाँ पर बिल्कुल सही होता है। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर पाँच, आप लोग ध्यान से सुन लो। क्वेश्चन नंबर पाँच है वो आपका यहाँ पर देखिए, उस भारतीय कलाकार का, उस भारतीय कलाकार का नाम बताइए जिसने सर्वप्रथम लोक कला को आधुनिक रूप दिया था। लोक कला को क्या किया था? आधुनिक रूप दिया था। ए राजा रवि वर्मा, बी महादेवी वर्मा या सी रविन्द्रनाथ टैगोर या डी यामिनी राय। तो जो आपका यहाँ पर ऑप्शन सही होता है वो डी सही होता है, मतलब यामिनी राय। यामिनी राय ने सर्वप्रथम जो, सॉरी यहाँ पर बात की जा रही है क्वेश्चन नंबर पाँच में यामिनी राय जो जिन्होंने भारतीय लोक कला को आधुनिक रूप दिया था और सर्वप्रथम दिया था, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी आपका सही होता है। आगे जो है बात करते हैं क्वेश्चन नंबर छः की। क्वेश्चन नंबर छः में आपका जो सही उत्तर होगा, देखिए आप लोग जरूर कमेंट करिए। यहाँ पर पाँच में यामिनी राय सही होगा, डी। मैडोना एंड चाइल्ड के कलाकार का नाम क्या है? जो मैडोना एंड चाइल्ड नामक चित्र है उसके कलाकार का नाम क्या है? एक्का यादागिरी राव, राजा रवि वर्मा या पी बी जानकीराम या यामिनी राय। तो यहाँ पर प्यारे दोस्तों जो सही होगा वो होगा सी ऑप्शन, पी बी जानकीराम का नाम यहाँ पर सही होता है। ये चीज़ आप लोग बिल्कुल क्लियर कर लेना। आगे की तरफ बढ़ते हुए क्वेश्चन नंबर सात की बात करेंगे। अनुपम सूद की जो प्रसिद्धि का कारण है वो क्या है, मतलब किस प्रकार से हैं? वास्तुकार, चित्रकार या लिथोग्राफर या मूर्तिकार। तो जो अनुपम सूद हैं इनका मुख्य रूप से जो प्रसिद्धि का कारण है वो छापा चित्रकार के रूप में है। ऑप्शन नंबर बी सही होगा, ये आप लोग बिल्कुल नोट डाउन कर लेना। आगे की तरफ बढ़ते हुए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की। यहाँ पर आठ में कृष्णा रेड्डी का जन्म 1925 में कहाँ हुआ था? जो कृष्णा रेड्डी जी थे इनका जन्म 1925 ईस्वी में कहाँ पर हुआ था, इसको आपको बताना है। आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र या केरल। तो ये जो इसका सही उत्तर है आपका आंध्र प्रदेश सही होगा। कृष्णा रेड्डी का जन्म 1925 में 1925 ईस्वी में आंध्र प्रदेश में हुआ था। अगला क्वेश्चन हम लोग चर्चा, जो हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नौ, ये है जल कुमुदिनी नामक चित्र के कलाकार कौन है? मतलब जल कुमुदिनी के कलाकार कौन है? तो राजा रवि वर्मा, महादेवी वर्मा, गगनेंद्र नाथ टैगोर या डी ए रामचंद्रन। तो क्वेश्चन नंबर नौ का जो आपका सही होता है डी ऑप्शन सही होता है, ए रामचंद्रन है। इन्हीं की ययाति चित्र श्रृंखला बहुत ही विख्यात है, ये भी आपको मालूम होगा। इसके साथ साथ क्वेश्चन नंबर दस पर हम आते हैं, दस के बारे में पढ़ते हैं। इसके साथ साथ एक बात मैं और आपको बताना चाहता हूँ प्यारे दोस्तों, यहाँ पर टीजीटी और पीजीटी ugc net के लिए ऑनलाइन गूगल मीट पर क्लास चल रही है। आप लोग ज्वाइन होना चाहते हैं तो ज्वाइन हो सकते हैं। मात्र बहुत कम पैसे में, बहुत कम फीस में आपको पूरा कोर्स और पीडीएफ सहित यहाँ पे कोर्स कराया जा रहा है। तो आप लोग ज्वाइन होना चाहें तो ज्वाइन हो सकते हैं। अगला हम लोग पढ़ रहे थे भारत भवन भोपाल कहाँ है, उत्तर प्रदेश या बिहार या उड़ीसा या मध्य प्रदेश। तो भारत भवन भोपाल की बात है यहाँ पर, तो भारत भवन भोपाल आपका मध्य प्रदेश में है। ये भी आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, इसको आप लोग नोट डाउन कर लेना। प्यारे दोस्तों, ये वीडियो आपको अच्छी लग रही तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना और अगला वीडियो मैं बहुत जल्द आप लोगों के समक्ष लेकर के आने वाला हूँ, उसको इसका आप लोग पूर्ण रूप से अध्ययन करिए।